इस वीडियो में हम ये दोनों क्वेश्चन कवर करेंगे इस प्रश्नावली के, और बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप playlist चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बाकी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो वन बाय वन इन दोनों क्वेश्चंस को करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 15। तो यहाँ पे हमें ये बताना है, दिखाइए कि किसी धन पूर्णांक का वर्ग 5m प्लस टू या 5m प्लस थ्री के रूप में नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वेल पे अटेंशन। तो शुरू में वही प्रोसेस है कि हमें क्या लिखना है। देखो इससे पहले के भी आपको क्वेश्चंस देखने हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि आप केवल सीधे से क्वेश्चन नंबर 15 देखना शुरू करें। इससे पहले के भी क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो आपका बेस मजबूत होगा। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या है, इसके अनुसार जो कोई भी धन पूर्णांक है उसको किस रूप में लिखा जा सकता है, a बराबर बी क्यू प्लस आर के रूप में लिखा जा सकता है, जहां जो r है वो ज़ीरो से लेके लेकिन b से कम होती है, b के बराबर नहीं होती है, b से कम होती है, ठीक है ना। तो इस रूप में लिखा जा सकता है। अब यहाँ पे हम लेंगे b बराबर पाँच। अब पाँच क्यों लिया हमने, क्योंकि यहाँ पर फाइव है, दिख रहा है फाइव ये। तो जो इस तरह से होते हैं हम उसको b ले लेते हैं। अब अगर b फाइव है तो r क्या होना चाहिए, फाइव से कम होगा, यानी ज़ीरो है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ठीक है ना। तो अब b और r की वैल्यू को यहाँ पुट करो तो कोई भी जो धन पूर्णांक है वो किस रूप में होगा हमारे पास, वो फाइव क्यू के रूप में होगा, फाइव क्यू प्लस वन, ठीक है ना। एक एक करके हम इसकी r की वैल्यू पुट कर रहे हैं, five q plus two, five q plus three and five q plus four, ठीक है। तो कोई भी धन पूर्णांक को हम इस रूप में लिख सकते हैं, लेकिन बात यहाँ पे किसी धन पूर्णांक की नहीं है, बात वर्ग की है, तो हमें वर्ग निकालना है एक एक करके। तो यहाँ पे सबसे पहले है फाइव क्यू, इसका हम करेंगे वर्ग, तो ये हो जाएगा पच्चीस क्यू स्क्वायर, और यहाँ से हम फाइव कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, फाइव क्यू स्क्वायर बचेगा। और ये किस फॉर्म में है, ये फाइव एम की फॉर्म में है। तो कहने का मतलब अभी भी आपने देखा फाइव एम प्लस टू या फाइव एम प्लस थ्री की फॉर्म नहीं आई है। अब इसके बाद हम करेंगे फाइव क्यू प्लस वन का स्क्वायर, तो ये क्या होगा, a square plus two a b यानी ten q plus b square यानी वन। कौन सा फॉर्मूला लगा यहाँ पे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus two a b plus b square.
अब इससे तो हम फाइव कॉमन ले सकते हैं, तो ये हो, हो जाएगा पच्चीस Q square plus two Q और ये वन अलग हो गया, यानी किस रूप में है ये, ये है फाइव एम प्लस वन के रूप में, ठीक है ना। तो ये ये हो गया, ये ये हो गया। अभी भी देखो जो क्वेश्चन में बोला गया है कि ये इस रूप में और इस रूप में नहीं हो सकता है, तो अभी तक हमने देखा ये नहीं हो सकता है, ठीक है ना। ओके, अब हम देखते हैं किसे, इसे फाइव क्यू प्लस टू, इसका स्क्वायर क्या होगा, पाँच पच्चीस पच्चीस प्लस पाँच दूने दस दूने बीस, ठीक है ना, यही वाला फॉर्मूला हम अप्लाई कर रहे हैं, प्लस बी स्क्वायर यानी फोर। अब यहाँ इन दोनों से फाइव कॉमन हम ले सकते हैं, तो ये हो जाएगा five Q square plus four Q और यहाँ पे बचा फोर, तो ये हो, हो गया फाइव एम प्लस फोर की फॉर्म। समझ गए आप? ओके, अभी भी जो क्वेश्चन में बोला गया था कि इसके रूप में नहीं हो सकता है, तो वाकई अभी तक हम नोटिस कर रहे हैं कि नहीं हो रहा है उसके रूप में, ठीक है ना। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं फाइव क्यू प्लस थ्री, इसका स्क्वायर करते हैं, पाँच पच्चे पच्चीस क्यू स्क्वायर प्लस पाँच तिया पंद्रह दूने तीस क्यू प्लस तीन तिया नौ। अब यहाँ से हम नाइन को ब्रेक करेंगे क्योंकि ये फाइव से बड़ा है, तो फाइव को अलग कर देंगे, तो ये हो जाएगा twenty five Q square plus thirty Q और फाइव अलग कर दो और फोर अलग कर दो। अब यहाँ से फाइव कॉमन लिया तो ये हो जाएगा five Q square plus six Q plus one और ये फोर अलग हो गया, तो ये अभी भी फाइव एम प्लस फोर की फॉर्म है, ठीक है। और फाइनली हमारे पास क्या है, फाइव क्यू प्लस फोर का स्क्वायर, ठीक है ना। एक एक करके हमने सारे चेक कर लिए हैं, अब इसकी बारी है, तो ये हो जाएगा A square plus two A B यानी पाँच छः को बीस दूने चालीस प्लस बी स्क्वायर सोलह। अगेन इसमें से पंद्रह अलग कर दो क्योंकि वो पाँच का मल्टीपल है, चालीस क्यू प्लस पंद्रह प्लस वन। यहाँ से फाइव कॉमन लेते हैं तो five Q square plus eight Q plus three इस प्लस वन फाइनली आ जाएगा, यानी फाइव एम प्लस वन की फॉर्म है। तो आप नोटिस करेंगे five M plus one, five M plus four, five M plus four, five M plus one और फाइव एम है। फाइव एम प्लस टू या फाइव एम प्लस थ्री नहीं है, जो क्वेश्चन में उसने बोला था कि इस रूप में नहीं हो सकता है, तो वाकई इस रूप में नहीं हुआ है, ठीक है ना। तो हम फाइनली लिख देंगे कि किसी धन पूर्णांक के वर्ग, किसी, इसीलिए किसी धन पूर्णांक का वर्ग 5m plus two या 5m plus three के रूप में नहीं होता है, होता है, ठीक है ना। तो आई होप आपको ये सब समझ आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 है, सिद्ध कीजिए कि n, n plus two और n plus four में से एक और केवल एक 3 से विभाज्य है, जहां n एक धन पूर्णांक है। तो देखो कहना क्या चाह रहा है वो, ये कहना चाह रहा है कि मान लो कि एक काम करते हैं, देखो n को हम रख देते हैं 10, तो n तो 10 हो गया, n प्लस टू क्या होगा, तो ये हो जाएगा 10 प्लस टू यानी 12, और n प्लस फोर क्या होगा, ये हो जाएगा 10 प्लस फोर यानी 14। अब आप देख सकते हैं ये 3 से विभाज्य नहीं है, 3 के पहाड़े में नहीं आता है, ये आता है, ये नहीं आता है। तो आपने देखा केवल और केवल एक ही 3 से विभाज्य है। अब n को हम रख लेते हैं 15, तो यहाँ पे n 15 है, n प्लस टू हो जाएगा 17 और n प्लस चार हो जाएगा 19। अभी आपने देखा कि यहाँ पे अब आप नोटिस करेंगे कि ये 3 से डिविजिबल है बट ये नहीं है और ये नहीं है, यानी वो बात दोबारा यहाँ पे साबित होती है कि 3 से केवल और केवल एक ही इनमें से विभाजित होगा। लेकिन अब हमें प्रूव कैसे करना है ये देखो। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हम यहाँ पर n की जगह पे क्या लें, तो n की जगह पे हम एक सामान्य संख्या ले लेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुसार। तो देखो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से आप जानते हैं कि किसी भी जो संख्या को हम क्या लिख सकते हैं, बी क्यू प्लस आर लिख सकते हैं, जहाँ पे जो आर है वो ज़ीरो से लेके और बी के बीच में है, ठीक है ना, बी से छोटा है पर ज़ीरो से ज़ीरो के बराबर भी है और उससे बड़ा भी है। तो यहाँ पे देखो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बी क्या रखें हम, तो बी यहाँ पे थ्री रखो क्योंकि तीन से विभाजित करने की बात हो रही है, तो बी बराबर थ्री रखते हैं। अगर बी तीन रखा तो आर ज़ीरो वन और टू हो जाएगा। इस वजह से जो संख्या है क्या हो जाएगी, अब ध्यान से देखो यहाँ पर हमने बी को तीन रखना है और आर को ज़ीरो वन टू रखना है, तो ये हो जाएगा three Q plus zero, zero लिखने की ज़रूरत नहीं है, three Q plus one and three Q plus two, ये हो गया है। अब एक एक करके हमें इनको लेना है और उसके बाद हम ये प्रूव कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले n बराबर लेते हैं थ्री क्यू, तो ये तो तीन से डिविजिबल है ही, ओके, तो ये तीन से विभाजित होता है।
तीन से विभाज्य। अच्छा, दूसरा है n प्लस टू, ठीक है ना, ये तो n प्लस टू हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू। अब इसमें से कोई कॉमन तो आ नहीं रहा, तो ये तीन से विभाजित नहीं होगा, तीन से विभाज्य नहीं। और तीसरा है n प्लस फोर, तो ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस फोर, है ना, n तो थ्री क्यू है तो थ्री क्यू प्लस फोर हो जाएगा, यानी थ्री क्यू प्लस फोर की जगह पे हम थ्री प्लस वन कर देंगे, ठीक है, क्योंकि तीन से बड़ा है वो। या थ्री कॉमन लिया तो three Q plus one plus one आ जाएगा। तो अभी भी ये तीन से विभाजित नहीं हो रहा है, ठीक है ना, ये विभाजित नहीं हो रहा है, केवल ये हो रहा था, ये नहीं हुआ। विभाजित होने के लिए सब में से कॉमन आना चाहिए। अच्छा, ये तो हमने ले लिया, अब बात करते हैं इसकी। तो अब हम लेंगे n बराबर थ्री क्यू प्लस वन, तो ये तो दिखने साफ दिख रहा है कि तीन से विभाजित नहीं है। अब इसके बाद n प्लस टू देखो, यानी थ्री क्यू प्लस वन तो n है और टू उसमें प्लस हो गया, तो ये थ्री क्यू प्लस थ्री है, यानी थ्री कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा क्यू प्लस वन। और अब आपने देखा ये सब में से तीन कॉमन आ गया, यानी ये विभाजित हो रहा है। तीसरा वाला देखते हैं n प्लस फोर, तो यहाँ पे n क्या है थ्री क्यू प्लस वन और उसमें फोर प्लस कर दो, three Q plus five, five जो है इसको हम थ्री प्लस टू कर देंगे और इसमें से थ्री कॉमन ले लेंगे, लेकिन हम अभी भी देखेंगे कि ये तीन से विभाजित नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो अब आपने देखा कि इस वाले हिस्से में जब हमने n लिया था ये, तो केवल एक विभाजित हुआ था। इस वाले हिस्से में देखो जब हमने n लिया था ये, तो अभी भी केवल एक विभाजित हुआ है। और अब देखते हैं तीसरा वाला लेके n बराबर थ्री क्यू प्लस टू, अब इसमें से भी थ्री कॉमन नहीं है तो ये तो सीधे नहीं होगा। n प्लस टू जो दूसरा वाला है, है ना, ये चीज़ें यहाँ पे n, n plus two, n plus four, इन तीनों की बात हो रही है। तो जो n प्लस टू है, थ्री क्यू प्लस टू तो ऑलरेडी है और उसमें टू और ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three Q plus four, three Q plus three plus one. अब यहाँ से थ्री कॉमन है बट कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि सब में से तो कॉमन नहीं आया, तो ये भी नहीं है। चलो n प्लस फोर देखते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू और लास्ट ये तो n है और फोर और आ गया, तो ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस सिक्स और इसमें से थ्री कॉमन आप ले सकते हैं तो क्यू प्लस टू। और अब आपने देखा कि ये विभाजित हो रहा है। तो तीनों में से अगर आप नोटिस करेंगे तो हर एक बार केवल एक ही विभाजित हो रहा है। जैसे इस वाले में ये विभाजित हुआ, ठीक है, एन प्लस फोर, जो जब हमने एन ये रखा था तो बीच वाला विभाजित हुआ था एन प्लस टू और दोनों बाकी नहीं हुए थे। और जब हमने ये ऐसा लिया था तो ये पहला वाला विभाजित हुआ था, ठीक है। तो इसीलिए आप लिख सकते हैं कि एन, एन प्लस टू और एन प्लस फोर जो है इनमें से केवल और केवल एक ही एक ही तीन से विभाजित होता है, ठीक है ना। वेल, तो आई होप आपको ये समझ आया होगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching, take care.